ठग से गुरु बने राधेश्याम पर हुआ बड़ा खुलासा। ऋषिकेश में सात करोड़ बिटकॉइन में इंवेस्ट किए, महाराष्ट्र के पीड़ित बोले धरना देंगे। क्या है अपडेट, चलिए जानते हैं। दोस्तों, देश में तीन हजार करोड़ का फ्रॉड करने वाला 7वीं फेल फ्यूचर मेकर कंपनी का चेयरमैन कम मैनेजिंग डायरेक्टर राधेश्याम अब गुरु बन गया है। जेल में जमानत मिलने के बाद राधेश्याम ने उत्तराखंड के ऋषिकेश में अपना आश्रम बनाया है। इतना ही नहीं, उसने 700 से 800 करोड़ रुपए की बिटकॉइन करेंसी में इंवेस्ट किए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने उसे कंडीशनल जमानत दी है। राधेश्याम चार साल तीन महीने जेल रहा। जनवरी 2022 में वो जेल से बाहर आया। इसके बाद वो अपने हिसार स्थित घर जाने के बजाय गायब हो गया। अचानक वह प्रवचन के नाम पर अब ज्ञान बांटते नजर आने लगा है। अकेले महाराष्ट्र से उसने 200-250 करोड़ रुपए का बिजनेस किया है। पीड़ित महाराष्ट्र के ही फ्यूचर ऑफ डायरेक्ट सेलिंग के संस्थापक संतोष केदार ने राधेश्याम के वीडियो देखकर अहम खुलासा किया। उन्होंने कहा कि 22 अप्रैल को दिल्ली के जंतर मंतर पर प्रदर्शन किया जाएगा। फ्यूचर मेकर के निवेशक काफी परेशान हैं। आम डिस्ट्रीब्यूटर्स ने इसका साथ दिया, बड़े प्रमोटर्स ने साथ नहीं दिया। सात सितंबर को तेलंगाना पुलिस ने कंपनी सीज की और लोगों की उसमें पूरी जिंदगी भर की पूंजी लगी थी, लेकिन उसने बाहर आने के बाद भी एक कोई मैसेज तक नहीं किया। बाबा की बातें उनको शोभा नहीं देती। राधेश्याम ने 2017 में बिटकॉइन में भारी पैसा लगाया। सरकार ने जो 700 करोड़ सीज किए वो अब सेफ हैं। भगवान श्री कृष्ण का भक्त खुद को बता रहा है वीडियो में और उसने परम नाम नाम से अपनी संस्था बनाई है। इसी नाम से उसने अपना सोशल मीडिया अकाउंट भी क्रिएट किया हुआ है। इस पर उसने अपने प्रवचनों के बारह वीडियो अपलोड किए हैं। आजकल वह दूसरे बाबाओं को कोस रहा है। राधेश्याम कहता है कि बाबा आध्यात्मिक ज्ञान नहीं दे रहे बल्कि व्यापार कर रहे हैं। ये सोचने वाली बात है। लोगों से करोड़ों ठगने वाला राधेश्याम कह रहा है कि परमात्मा ने जितना दिया है उसी में आनंद लेना चाहिए। तो दोस्तों, क्या कहेंगे इस पर आप अपनी राय जरूर दें। धन्यवाद।